हेलो दोस्तों, आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। तो दोस्तों, मैं आपके लिए आपके विज्ञान का क्वेश्चन पेपर लेके आ चुका हूँ क्लास नाइन्थ के लिए, और यह क्वेश्चन पेपर आपके एग्जाम के लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो दोस्तों, अभी तक आपके एग्जाम नहीं हुए हैं तो यह क्वेश्चन पेपर आपके लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट होने वाला है, क्योंकि इसके सभी क्वेश्चन दोस्तों वेरी वेरी इंपॉर्टेंट हैं और आपके एग्जाम में आने वाले हैं। तो सभी क्वेश्चनों को जल्दी से याद कर लीजिए। सभी क्वेश्चनों को मैं आपके लिए आंसर सहित बताने जा रहा हूँ, नोट कर लेना। और यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक भी कर देना। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखिए दोस्तों, आपका जो पहला क्वेश्चन है वो ऑब्जेक्टिव आएगा, और इसमें देखिए पहला जो क्वेश्चन है आपका, हरित लवक कहा जाता है। तो हरित लवक किसको कहा जाता है? रसोई घर को। क्या कहते हैं दोस्तों? रसोई घर को कहा जाता है। और माइटोकॉन्ड्रिया को क्या कहे कहते हैं? पावर हाउस, शक्ति गृह। तो दोनों ही याद रखने हैं। नेक्स्ट है आपका, कार्बन की संयोजकता कितनी होती है? तो कार्बन की संयोजकता चार होती है। क्या होती है? चार होती है। नेक्स्ट है अदिश राशि। अदिश राशि है तो वेग नहीं है, वेग क्या है? सदिश है। विस्थापन भी सदिश है और त्वरण भी सदिश है। लेकिन दोस्तों चाल जो है वो चाल क्या है? एक अदिश राशि है, तो चाल इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, आवोगाड्रो, आवोगाड्रो जो संख्या होती है उसका मान क्या होता है? तो ये सभी को ध्यान रखना है। क्या होता है? छः पॉइंट जीरो टू टू गुणा दस की घात क्या होता है? ट्वेंटी थ्री, तेईस होता है। तो ऑप्शन पहला यहाँ पे राइट हो जाएगा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा रोग संक्रामक होता है? तो हैजा क्या है दोस्तों? संक्रामक रोग है। हैजा क्या है? संक्रामक रोग है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, बल का मात्रक क्या होता है? तो बल का मात्रक क्या होता है? न्यूटन होता है। नेक्स्ट है, खाली जगह के द्वारा जल खनिज लवणों का अवशोषण होता है। तो किस किसके द्वारा? जाइलम के द्वारा। जाइलम के द्वारा क्या होता है? खनिज व लवणों का अवशोषण होता है। नेक्स्ट है, नीला थोथा खाली जगह कहलाता है। तो नीला थोथा को क्या कहते हैं? Copper sulphate. C U S O four को क्या कहते हैं? कॉपर सल्फेट को नीला थोथा कहते हैं। खाली जगह एक ही प्रकार के परमाणुओं से बने होते हैं। तो एक ही पर, प्रकार से के परमाणुओं से बने हुए को क्या कहते हैं? तत्व कहते हैं। क्या कहते हैं? तत्व। जैसे एच टू ये हाइड्रोजन तत्व है, तो ये एक ही प्रकार के दो परमाणुओं से मिलकर बना है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, बांध के जल में स्थितिज ऊर्जा होने के कारण इसका प्रयोग टरबाइन चलाकर टरबाइन चलाकर खाली जगह उत्पन्न करने में किया जाता है। तो किसको उत्पन्न करते हैं टरबाइन चलाकर दोस्तों? विद्युत ऊर्जा को। किसको उत्पन्न करते हैं? विद्युत ऊर्जा को। तो विद्युत ऊर्जा इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी वस्तु में पदार्थ की कुल मात्रा को हम क्या कहते हैं? तो किसी वस्तु में पदार्थ की कुल मात्रा को हम क्या कहते हैं? द्रव्यमान, द्रव्यमान कहते हैं, मास कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कुटुमसर की गुफाएं किस जीव का प्राकृतिक वाद हैं? तो किस जीव का है? तो अंधी मछली, अंधी मछली इसका क्या हो जाएगा? राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, इलेक्ट्रॉन की खोजकर्ता कौन है? तो इलेक्ट्रॉन की खोजकर्ता कौन है दोस्तों? जे जे थॉम्सन। क्या है दोस्तों? जे जे थॉम्सन। और प्रोटॉन की क्या है दोस्तों? रदरफोर्ड है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्लोरीन का परमाणु क्रमांक कितना होता है? तो क्लोरीन का परमाणु क्रमांक सत्रह होता है। जीवाश्म ईंधन किसे कहते हैं? तो जीवाश्म ईंधन किसे कहते हैं? तो कई करोड़ों वर्ष पहले, कई करोड़ों वर्ष पहले क्या है, हमारे जो जीव जंतु तथा पेड़ पौधे क्या है, दब दब गए थे और उस अधिक गर्मी, गर्मी तथा ताप, ताप और दबाव के कारण और अधिक टेम्परेचर के कारण क्या है, वो जीवाश्म ईंधन में परिवर्तित हो गए, तो उन्हीं को जीवाश्म ईंधन कहते हैं। नेक्स्ट है, कोशिका प्राय छोटी होती है, क्यों होती है? क्योंकि कोशिकाएं क्या है, छोटी होने के कारण क्या है, गमन कर, गमन करती हैं, वो क्या है, जल्दी ही गमन कर जाती हैं। कोई भी, कोई भी आपका जो भी आपकी ट्यूब्स हैं उनमें से आसानी से गमन कर जाती हैं, गति करती हैं छोटी होने के कारण। द्रव्यमान संरक्षण का नियम क्या होता है? तो द्रव्यमान संरक्षण का नियम क्या होता है, जब जब ऐसा मतलब द्रव्यमान संरक्षण का नियम होता है, द्रव्यमान को, द्रव्यमान को ना तो नष्ट किया जा सकता है और ना ही उसका सृजन किया जा सकता है, अर्थात उत्पन्न किया जा सकता है। तो इसी को हम क्या कहते हैं, द्रव्यमान का संरक्षण कहते हैं, कंजर्वेशन ऑफ मास कहते हैं। नेक्स्ट है, गतिज ऊर्जा किसे कहते हैं? तो गतिज ऊर्जा किसे कहते हैं? तो किसी पदार्थ की, तो किस वह ऊर्जा जो किसी पिंड की, पिंड कह सकते हैं पदार्थ की जगह, वह ऊर्जा जो पिंड की, पिंड को रेखीय, पिंड को रेखीय या कोणीय या दोनों गति क्या है, दोनों गतियों के कारण होती है, रेखीय गति के कारण या कोणीय गति के कारण होती है, उसको हम द्रव्यमान ऊर्जा कहते हैं। और इसका मात्रक क्या होता है, जूल होता है। और इसका फॉर्मूला होता है half of M V square, half of M V square होता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, गतिज जैव निम्नीकरण कचरा किसे कहते हैं? तो जैव निम्नीकरण कचरा कौन सा होता है? ऐसा कचरा जो बैक्टीरिया, बैक्टीरिया या बैक्टीरिया वायरस या कवक द्वारा, बैक्टीरिया या कवक द्वारा क्या है, आसानी से नष्ट, नष्ट किया जा सकता है, उसे हम क्या कहते हैं, जैव जैव निम्नीकरण कचरा कहते हैं। जैसे क्या हो गया, फलों के, फलों सब्जियों के क्या हो गए, छिलके हो गए, या मृत, मृत जो हमारे शरीर, मृत शरीर का जो कोई भी अंग हो गया, और वो क्या है, सभी जैव निम्नीकरण कचरे हैं। कांच का बर्तन पक्के फर्श पर गिरने से टूट जाता है, लेकिन रेत पर गिरने से टूट नहीं टूटता है। तो क्या होता है, कांच का बर्तन जब फर्श पर गिरता है तो वह अचानक से क्या है, विरामावस्था में आता है, अचानक से विरामावस्था में आ जाता है गिरते ही, तो इस कारण क्या है, वो टूट जाता है। लेकिन रेत पर गिरने से वह अचानक विरामावस्था में नहीं आता है, बल्कि धीरे धीरे क्या है, वो विरामावस्था में आता है, इसलिए वो नहीं टूट पाता है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित आयनिक यौगिकों के सूत्र, सूत्र इकाई द्रव्यमान की गणना कीजिए। तो बताना है ये किस किस के सूत्र हैं। नेक्स्ट है, गति के तीनों नियम बताने हैं। तो गति के तीन नियम होते हैं। पहला जड़त्व का नियम, जिसका फॉर्मूला होता है एस बराबर बी इंटू टी। और दूसरा नियम होता है दोस्तों संवेग का नियम, दूसरा नियम होता है संवेग का नियम। और तीसरा होता है क्रिया प्रतिक्रिया का नियम, क्रिया प्रतिक्रिया का नियम। नेक्स्ट है आपका, देखिए एक बीजपत्री एवं द्विबीजपत्री में अंतर स्पष्ट कीजिए। कोई तीन अंतर आपको बताने हैं। हाइड्रोकार्बन किन्हें कहते हैं? जो कार्बन तथा कार्बन तथा हाइड्रोजन, देखिए हाइड्रो मतलब हाइड्रोजन, कार्बन मतलब कार्बन, तो हाइड्रोजन तथा कार्बन से मिलकर बने परमाणुओं को हाइड्रोकार्बन कहते हैं, हाइड्रोकार्बन्स कहते हैं। और इसके प्रकारों के नाम, तो ये दो प्रकार के होते हैं, संतृप्त हाइड्रोकार्बन और असंतृप्त हाइड्रोकार्बन। संतृप्त हाइड्रोकार्बन में एकल बंध आते हैं और असंतृप्त में द्विबंध तथा त्रिबंध यौगिक आते हैं। नेक्स्ट है जड़त्व। जड़त्व से आप क्या समझते हैं? तो जड़त्व से आप क्या समझते हैं ये आपको बताना है। क्या कारण है कि किसी वस्तु के पृष्ठ फिसलने की तुलना में लुढ़कने से अधिक आसानी होती है, लुढ़कने में आसानी होती है। या फिर अथवा में कर सकते हैं, सिद्ध कीजिए दो वस्तुओं का कुल संवेग परस्पर टकराने से पूर्व एवं पश्चात समान रहता है। तो ये आपको संवेग संरक्षण नियम का, संवेग संरक्षण नियम लागू करना है और सिद्ध करना है। रोग प्रतिरोधक क्षमता किसे कहते हैं? यह हमारे स्वास्थ्य को कैसे प्रभावित करती है, उदाहरण देकर समझाइए। इसके बाद नेक्स्ट है, या फिर अथवा में कर सकते हैं टीकाकरण क्या है और प्रत्येक का रोग का कारण भी दे, देना है। नेक्स्ट है, क्या होता है जब किसी जीव का आवास बदल जाए तो क्या होता है, किसी स्थान पर लगातार कचरा एकत्रित होता है तो क्या होता है, ये आपको बताना है। इसके बाद प्रवासी झील जीव साल के कुछ महीने की जगह एक अन्य महीने अलग जगह बिताते हैं, क्यों बिताते हैं।
कचरे का पृथक्करण स्रोत पर ही करना चाहिए, क्यों? इसके बाद है ध्वनि संचरण किसे कहते हैं, समझाइए। पराश्रव्य ध्वनियाँ कैसे कहते हैं? तो ऐसी ध्वनियाँ जिनको मनुष्य मनुष्य के जो कान हैं वो सुन सुन नहीं सकते, अर्थात उनकी जो रेंज है वो क्या है, अधिक है, तो उनको क्या कहते हैं, पराश्रव्य ध्वनि कहते हैं। इनके उपयोग बताने हैं। रदरफोर्ड का अल्फा प्रकीर्णन नियम बताना है और उनके आधार पर संरचना को संरचना के संबंध का निष्कर्ष निकालना है। और इसके बाद या और सेकंड है हाइड्रोजन के कितने समस्थानिक होते हैं, तो तीन समस्थानिक होते हैं। पहला होता है डी, पहला क्या होता है, इट्रियम होता है, क्या होता है, सॉरी प्रोटियम होता है, प्रोटियम, और फिर ड्यूटीरियम, और एक होता है ट्राइटियम, क्या होता है, ट्राइट्रियम। नेक्स्ट है देखिए विलियन कोलाई विलयन कोलाइड तथा निलंबन में अंतर बताना है। जल यौगिक एवं मिश्रण नहीं है, जल यौगिक मिश्रण नहीं है, क्यों? नेक्स्ट है किसी पिंड पर आठ न्यून बल आरोपित करने में बल की दिशा में चार मीटर विस्थापित हो जाता है, तो इस क्रिया में किए गए कार्य, तो कार्य का फॉर्मूला जो होता है बल गुणा विस्थापन। कार्य का फॉर्मूला क्या होता है, बल गुणा विस्थापन होता है। मतलब बल का मतलब होता है फोर्स गुणा विस्थापन मतलब दूरी डी ले सकते हैं। तो डब्लू बराबर एफ इंटू डी, तो आठ का गुणा चार से करना है तो बत्तीस बत्तीस जूल कार्य इसका राइट आंसर हो जाएगा। कार्य किसे कहते हैं, इसका सूत्र बताना है, तो कार्य वही हो गया, बल गुणा विस्थापन को ही हम कार्य कहते हैं। अर्थात किसी भी वस्तु पर किया गया कार्य उस वस्तु उस वस्तु पर लगाए गए बल बल तथा उसी उसी दिशा में किए गए विस्थापन के गुणनफल के बराबर होता है, और फॉर्मूला वही हो जाएगा बल गुणा विस्थापन। नेक्स्ट है पेट्रो पेट्रोलियम का प्रभाजी आसवन किस प्रकार से होता है, समझाइए। इसके बाद पादप कोशिका एवं जंतु कोशिका का केवल नामांकित चित्र बनाना है। किन्हीं तीन ऊतकों के नाम, कार्यों तथा अपने कार्यों को अपने शब्दों में लिखना है। पांच जगत वर्गीकरण के आधार पर वे पांच जगत कौन-कौन से हैं विस्तार से समझाइए। नेक्स्ट है आयनिक के एवं सहयौगिक यौगिकों को उदाहरण सहित समझाइए। कार्बन की चतुसंयोजकता को उदाहरण सहित समझाइए। तो कार्बन की जो चतुसंयोजकता है उसको आप एग्जाम्पल से समझा सकते हैं, जैसे सी एच फोर से ही समझा दीजिए। ये कार्बन हो गया और इसके चारों ओर क्या हो जाएंगे, ये हाइड्रोजन हो जाएंगे ऐसे। नेक्स्ट है क्रियाएं, देखिए संतुलित करनी है और इस अभिक्रियाओं के नाम भी बताने हैं। जैसे मैग्नीशियम प्लस आयोडीन मिलकर क्या बना दिया, मैग्नीशियम आयोडीन आयोडाइड बना दिया, तो ये संयोजन अभिक्रिया हो गई। इसका देखिए सूत्र कैसे लिखेंगे, M G plus I two, क्योंकि आयोडीन क्या है, जोड़े में होती है, तो क्या हो जाएगा, एम जी आई हो जाएगा। क्या हो जाएगा, एम जी आई। अब संतुलित भी करना है क्योंकि आयोडीन यहाँ दो हैं तो दो लगा दीजिए और दो यहाँ लगा दीजिए, तो two M G plus I two बराबर टू एम जी आई हो जाएगा। ऐसे ही जिंक, जिंक है, Z N plus copper, copper nitrate C U N O three हो जाएगा ये, और इसको देखिए विस्थापन हो जाएगा क्योंकि कॉपर जो जिंक धातु है वो अधिक क्रियाशील है कॉपर से, तो कॉपर का विस्थापन कर देगी तो Z N night zinc nitrate बना लेगी। ऐसे आप कर सकते हैं। हाइ मैग्नीशियम हाइड्रोक्लोरिन है ये, एम जी है प्लस एच सी एल है, तो मैग्नीस मैग्नीशियम क्लोराइड बनाएगा और हाइड्रोजन मुक्त कर दिया। नेक्स्ट है, देखिए ये चौथी अभिक्रिया है, इसको भी आप कर सकते हैं। अपघटन अभिक्रिया का एक समीकरण आपको बताना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, नेक्स्ट क्वेश्चन तो यहाँ पे आपके समाप्त हो गए हैं। तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और दोस्तों में शेयर कर देना। Thank you.